इंशुरेंस में इंशुरेंस में क्या होता है? कि आदमी इंशुरेंस प्रीमियम पे कर रहा है इंशुरेंस कंपनी इंशुरेंस प्रीमियम ले रही है जो शक्स इंशुरेंस पे कर रहा है चाहे वो हेल्थ इंशुरेंस है चाहे वो लाइफ इंशुरेंस है चाहे वो medical insurance है, चाहे वो accident insurance है, कोई भी किसम का insurance है insurance premium देने वाले को मालूम नहीं है कि accident कब होने वाला है, मौत कब होने वाला है, बिमार कब पढ़ने वाला है, मालूम ही नहीं है ना company को मालूम है, बिल्कुल uncertainty है, बिल्कुल वाज़े clear major गरर है पहली बात पहली बात तो ये मालूम नहीं है कि बिमार पड़ेगा नहीं पड़ेगा एक्सेडंट होगा या नहीं होगा मौत इस उम्मर से पहली होगी या नहीं होगी मालूम ही नहीं है नमबर दो एक्सिडेंट होगा तो कब होगा होगा या नहीं होगा एक्सिडेंट होगा अगर तो कब होगा 25 साल बाद एक्सिडेंट हुआ या बिमार वो 20 साल के बाद बिमार पड़ा तो उसे यह नहीं मालूम है कि वो बिमार पड़ेगा तो कब बिमार पड़ेगा तीसरी उसे ये भी नहीं मालूम है कि जब accident होगा तो नुकसान कितना होगा या बिमार पढ़ेगा तो बिल कितना आएगा मतलब ये भी clear नहीं है तीसरी बात ये clear नहीं है कि नुकसान होगा तो कितना होगा तीन तीन चीजे major है unclear है इसी वजह से insurance के बारे में फत्वाई ये है ये छटे कायदे के तहट कि insurance करना हराम और भी बहुत सारे insurance में नुकसानात है वो एक अलग टॉपिक है तो हम share market के बारे में insurance के बारे में कुछ चीजें मुक्तसरन और देखने वाले हैं